नमस्कार साथियों, ट्वेंटी you creation channel में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम चर्चा करेंगे दोस्तों यहाँ पर पाँच सौ दो विषय से प्राथमिक विद्यालय में शैक्षणिक प्रक्रिया एक से लेकर पाँच यूनिट तक महत्वपूर्ण क्वेश्चन एक वाक्य में लिखने का देखिए किस प्रकार से है और हो सकता है ये आपके परीक्षा में उपयोगी साबित हो। तो आइए देखते हैं, शुरू करते हैं। अधिगम प्रक्रिया की परिभाषा दीजिए। अधिगम हम किसे कहते हैं? अगर एक नंबर का क्वेश्चन आता है या दो नंबर का आता है तो आप इसको यहाँ से आप परिभाषा देखकर लिख सकते हैं। तो अधिगम एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यवहार को मूलभूत किया जाता है, प्रशिक्षण प्रशिक्षण विधि के द्वारा परिवर्तन होता है। तो यहाँ पर देखिए, हम प्रयोगशाला में या प्राकृतिक वातावरण से सीख कर जो है अपने व्यवहार को मूलभूत करते हैं, तो माने सीखना को ही हम क्या कहते हैं, अधिगम कहते हैं। तो अधिगम एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यवहार को मूलभूत किया जाता है या प्रशिक्षण विधि के द्वारा परिवर्तन होता है। तो ये आपका अधिगम कहलाता है। फिर आपका आज का दूसरा प्रश्न है, दूसरा यूनिट से 502 ब्लॉक वन से, दक्षता योग्यता आधारित उपागम की विशेषताएं लिखिए कोई दो। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये जो है दो हज़ार चौदह नौ सोलह ये जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और ये 2018 क्वेश्चन, 2018 में ये क्वेश्चन आ सकते हैं, तो आप इसे याद कर लीजिए। प्रश्न है दक्षता आधारित उपागम की विशेषताएं लिखिए कोई दो। तो पहला विशेषताएं है योग्यता या दक्षता एक ऐसा कौशल है जिसकी आवश्यकता एक सफल विद्यार्थी को पड़ती है, ये एक विशेषता। फिर दूसरा विशेषता है योग्यता किसी व्यक्ति के व्यक्तित्व में समाहित आधारभूत विशेषता है जिसका उपयोग करके वह सफल प्रदर्शन करता है। तो बहुत ही आसान शब्दों में दो विशेषता यहाँ पर बताया गया है। फिर है अन्वेषण विधि क्या है, प्रश्न तीसरा है आज के वीडियो का प्रश्न तीसरा है अन्वेषण विधि क्या है। ये अन्वेषण सुनने से हमको अटपटा लगता है कि ये क्या चीज़ है। तो देखिए अन्वेषण मतलब पता लगाना होता है या इसको, या देखिए यहाँ पर क्या दिया है, इस विधि को हेरिस्टिक मेथड के नाम से भी जाना जाता है। हेरिस्टिक, देखिए हेरिस्टिक शब्द ग्रीक शब्द हेरिस्टिका से लिया गया है जिसका अर्थ है पता लगाना, इसे खोजबीन विधि भी कहते हैं। तो देखिए बहुत ही आसान शब्दों में आपको बस इतना याद रखना है कि अन्वेषण मतलब पता लगाना होता है, तो वो आप परिभाषा आप अपने शब्दों से लगा सकते हैं। अब इतना याद रखना है कि ये जो शब्द लिया गया था ग्रीक शब्द से लिया गया था। फिर आज का जो है आपका महत्वपूर्ण प्रश्न, कंठस्थीकरण को क्रियाकलाप क्यों नहीं समझा जाता। कंठस्थीकरण यहाँ पर शब्दों का खेल है दोस्तों, आपके जो जितना भी डीएल संबंधित सिलेबस में देखिए कंठस्थीकरण मतलब क्या होता है, ये थोड़ा सा हिंदी में लगता है अरे कंठस्थी मतलब क्या होगा, तो कंठस्थी मतलब होता है याद करना। हम याद करने, याद करने को क्रियाकलाप क्यों नहीं मानते, क्रियाकलाप मतलब एक्टिविटीज़ हम क्यों नहीं समझते हैं। तो यहाँ पर देखिए कंठस्थीकरण करना मतलब याद करना दोहराने का एक यांत्रिक तरीका है।
जिसमें जो है क्रियाकलाप की एक भी विशेषता शामिल नहीं होती, इसलिए हम इसको कभी भी हम नहीं मान सकते, कंठस्थीकरण को क्रियाकलाप कभी नहीं समझ सकते। मतलब एक भाषा में अपन कहें एक लाइन में तो कंठस्थीकरण क्या है, याद करने का एक तरीका है, यांत्रिक तरीका है, इसलिए हम इसको नहीं मानते, क्योंकि यहाँ पर जो है क्रियाकलाप को रुचिकर नहीं बनाया जा सकता, चिंतन के कोई, चिंतन के लिए कोई स्थान नहीं होता, प्रायोगिक के लिए कोई स्थान नहीं होता, ये केवल हम दोहराते हैं, तो इसलिए जो है कंठस्थीकरण को हम क्रियाकलाप नहीं समझते। और आज के वीडियो का लास्ट प्रश्न है पाँच यूनिट का जो है समूह कार्य के किन्हीं दो लाभ लिखिए। तो आपका समूह कार्य के दो लाभ आपको बताना है। समूह से, समूह कार्य से आपको क्या लाभ होता है? तो समूह कार्य से है सहभागिता से निजी जिम्मेदारी की अनुभूति होती है, सहभागिता से हमें जिम्मेदारी का एहसास होती है, ये पहला लाभ मिलता है। फिर दूसरा लाभ जो है विस्तृत ज्ञान हमको जो है कौशल, अनुभव, आपसी विचारों के लेन देन से जो है हमें प्राप्त होता है। तो देखिए दो कार्य, आ, समूह कार्य से हमें दो लाभ मिला, एक तो निजी जिम्मेदारी की अनुभूति होती है और आपसी विचारों को लेन देन से जो है हमें विस्तृत ज्ञान प्राप्त होता है। तो यहाँ रहा दोस्तों पाँच सौ दो, तीन मिनट में देखिए लगभग दो तीन मिनट में जो है आपका ये एक से लेकर पाँच यूनिट कवर हो गया। आने वाले वीडियो में हम फिर से बताएंगे ऐसे साठ क्वेश्चन। तब तक के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ। अच्छा वीडियो लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए और हाँ, यदि सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और कोई भी समस्या हो तो कमेंट कीजिए। यदि कोई टॉपिक समझ नहीं आता है तो आप प्लीज़ कमेंट कीजिए। धन्यवाद साथियों।